क्यों ना उसकी याद में आज भी अपन उनके बारे में, उनके हृदय में जो भी बातें थे उसके बारे में चर्चा करेंगे। उन्होंने समूचे त्रिरत्न बौद्ध महासंघ को उनकी तरफ से चार गिफ्ट दी है। He has given four gift to TBM. Triratna Bauddha Mahasangh को उन्होंने चार गिफ्ट दी है। तो उस चार गिफ्ट के बारे में आज अपन चर्चा करने वाले हैं। तो जैसा भंते उर्गेन संघरक्षित जी कहते हैं, मैंने आपको चार गिफ्ट लाई है, तो उनमें से पहले कमल पुष्प की। क्या इस कमल पुष्प का जो इम्पोर्टेंस है आप जानते हो क्या? ऐसा अपने को क्वेश्चन पूछते हैं। और दूसरी गिफ्ट मैंने आपके लिए लाई है, वो है गोल्डन नेट, स्वर्ण जाल। क्या इसको आप, आप पहचान सकते हो क्या? ऐसा वो अपने को पूछते हैं। और तीसरी गिफ्ट मैंने आपके लिए लाया है गोल नृत्य मेंढपाल के। क्या आपके पैर उसके तालमेल जान सकते हैं क्या? और चौथी गिफ्ट बोलते हैं मैंने आपके लिए लाई है कि जो to create paradise in sand, यानी वालुकमय स्थल में नंदनवन निर्मित करना, तो इसके लिए आपके बाहु आगे आते हैं क्या? और ये जो चार चैलेंजेस है, ये चार गिफ्ट के चैलेंज स्वीकार करने के अपने में हिम्मत है क्या? ऐसा क्वेश्चन अपने को पूछते हैं। तो चलिए पहले से अपन देखेंगे एक एक गिफ्ट उसके बारे में और वो जान लेने की कोशिश करेंगे। तो पहली जो है कमल पुष्प। तो इस कमल पुष्प के बारे में भगवान बुद्ध ने विनय पिटक के महावग्ग में कहा है कि भगवान बुद्ध कहते हैं, मैंने बहुत बड़े प्रयास से इस संबोधि का संशोधन किया है, बहुत बड़े प्रयास, लेकिन इस जगत के लोग उसको समझ पाएंगे या नहीं पाएंगे, इसके बारे में मेरे म-, मेरा मन साशंक है बोलते हैं। क्योंकि इस दुनिया के सभी लोग लोभ में, द्वेष में, मोह में और कामासक्त है। ऐसे लोगों को मेरा ये जो पवित्र धम्म उनके समझ में आएगा क्या? ऐसा ये प्रश्न भगवान बुद्ध के भी चित्त में निर्माण हुआ था। लेकिन बाद में उनके चित्त में महामैत्री निर्माण हो गई और उन्होंने तय कर लिया कि अपना ये धम्म लोगों को बताने का उन्होंने ठहरा लिया। तो भगवान बुद्ध ने ये जो समूचा जो विश्व है उसकी तरफ उन्होंने निरीक्षण किया, ये समूचा विश्व कैसा है, एक, एक सरोवर, एक सरोवर है और उस सरोवर में क्या कमल पुष्प है, और वो कमल पुष्प कैसा है, कोई कुछ कमल पुष्प कैसे कीचड़ में है, कुछ थोड़े से पानी में है और कुछ पृष्ठ भाग तक आया है और कुछ कमल पुष्प पृष्ठ भाग के ऊपर आए। तो भगवान बुद्ध को लगा कि समूचे जगत में भी ऐसे ही लोग हैं, बहुत सारे लोग उस कीचड़ के जैसे सामान्य स्थिति में है, उनके प्रज्ञा चक्षु में ज्यादा, अ, ज्यादा कचरा है और थोड़े लोग थोड़े से ऊपर है, उसके ऊपर और उसके ऊपर कुछ आगे है। ऐसे समाज में लोग हैं, इस जगत में लोग हैं। तो थोड़े से तो लोग मेरे, मेरे स-, स-, धम्म को समझ पाएंगे, तो उनके लिए तो मैंने धम्म बोलना चाहिए, ऐसा उन्होंने ठहरा लिया और ये धम्म के बारे में उनको मालूमात दे दी। तो जीवन में पूर्णता प्राप्त करना इसे धम्म कहते हैं। तो पूर्णता कैसे अपन प्राप्त कर सकते हैं? शील, दान, उपेक्षा, निष्कर्म, वीर्य, शांति, सत्य, अधिष्ठान, करुणा और मैत्री, ये पारमिता, ये पारमिता स्टेप बाय स्टेप पूर्ण, पूरी करना पड़ती है, तो अपन धम्म की ओर बढ़ सकते हैं। टीबीएम में भंते उर्ग्येन संघरक्षित जी ने क्या किया है कि ये कमल की उपमा दी है पूरे समूचे टीबीएम को, और उस कमल के जैसा विकसित होना है, ऐसे भंते उर्ग्येन संघरक्षित जी कहते हैं। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? शील का आचरण कर-, करना पड़ेगा, ध्यान साधना करना पड़ेगी और कल्याण मित्रता का विकास करना पड़ेगा। तो ये तीन मार्ग है त्रिरत्न बौद्ध महासंघ में कमल के जैसा विकसित होने के लिए। एक तो शील का आचरण करना पड़ेगा, ध्यान साधना करना पड़ेगी और कल्याण मित्रता विकसित करना पड़ेगी। जैसे कहते हैं उत्पत्ति शास्त्र के अनुसार मानव का क्या हो गया है, मानव को नाम रूप प्राप्त हो गया, रूप भी प्राप्त हो गया, लेकिन नाम जो चित्त है उस चित्त का विकास करना पड़ता है, चित्त के ऊपर सुसंस्कार करना पड़ता है।
और चित्त के ऊपर यदि सुसंस्कार किए तो अपन कमल के जैसा विकसित हो सकते हैं, अरंत बन सकते हैं, बुद्धत्व प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन चित्त के ऊपर यदि सुसंस्कार नहीं किए तो अपन पृथुजन, ऑर्डिनरी, सामान्य व्यक्ति रह सकते हैं, पुग्गल नहीं बन सकते, पवित्र व्यक्ति नहीं बन सकते हैं। इसीलिए अपने चित्त के ऊपर ध्यान साधना से अपने को सुसंस्कार करना पड़ेगा। जीवन सुचिता रखना यानी धम्म कहते हैं। तो जीवन सुचिता, सुचिता रखने के लिए क्या करना पड़ेगी? उसमें से पहली बात है देह सुचिता रखना पड़ेगी। देह सुचिता में हिंसा नहीं करना है, चोरी नहीं करना है और व्यभिचार नहीं करना है, तो देह सुचिता हो जाती है। और दूसरी है वाक सुचिता, जिसमें झूठ नहीं बोलना है, व्यर्थ बड़बड़ नहीं करना है, चाड़ी चुगली नहीं करना है और कटु भाषण नहीं करना है, तो वाचा की शुद्धता, वाणी की शुद्धता हो जाती है। और चित्त की शुद्धता के लिए, शुद्धता के लिए लोभ से परे रहना, द्वेष से परे रहना और मोह से परे रहना। लोभ, द्वेष, मोह से यदि अलिप्त रहे तो अपनी चित्त की शुद्धि हो सकती है। और इसको ही क्या कहते हैं, जीवन सुचिता रखना यानी धम्म। विधायक भाव निर्मित के लिए, अपने चित्त में विधायक भाव निर्मित के लिए विधायक शील दिए हैं, दशशील दिए हैं। तो ये दशशील, विधायक दशशील का अपने जीवन में अप्लाई करना पड़ेगा, उसका पालन करना पड़ेगा, तो विधायक भाव अपने चित्त में निर्माण हो सकते हैं। तो भंते उर्गेन सकरक्षित जी ने धम्मचारियों बनने के, धम्मचारी बनने के लिए दशशील की दीक्षा दी है। ये दशशील की दीक्षा देकर धम्मचारी बन सकते हैं और फिर दशशील का आचरण करना बहुत कठिन है। और इसीलिए तो धम्मचारी की संख्या ज्यादा तादाद में बढ़ नहीं रही है, धीमे गति से बढ़ सकती है, क्योंकि क्या है, दशशील का आचरण करना बहुत कठिन है। और इसीलिए ये दशशील बहुत मायने रखती है त्रिरत्न बौद्ध महासंघ में। जैसा डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी ने कहा था, क्या कहा था आप सबको याद है कि मुझे तलवार के धार के जैसे आचरण करने वाले पांच ही अनुयायी चाहिए। तो ये धम्म समूचे विश्व में अपन फैला सकते हैं, समूचे विश्व में धम्म का प्रचार और प्रसार कर सकते हैं। इसीलिए इस आचरण, शीलों का आचरण बहुत ही अच्छी तरह से करना पड़ेगा, तो अपन धम्म का प्रचार और प्रसार कर सकते हैं।
बौद्ध धर्म आचरण के लिए बहुत कठिन है और लेकिन उसका सातत्य से यदि रखा अपन तो अपन आगे बढ़ सकते हैं। यो ऐसा कहते यो संपन्न शिलान अपमाद विहारीन समुदया विमुतान मारो मग्गन विदंती। जो शील संपन्न है, अप्रमाद में जो रहते हैं और सभी प्रज्ञा के ऊपर जिन्होंने प्रज्ञा प्राप्त की है, ऐसे व्यक्ति, प्रज्ञावान व्यक्ति का मार्ग किसी यम को भी या मृत्यु को भी प्राप्त नहीं हो सकता। यानी उसके ऊपर भी विजय प्राप्त कर सकता है शीलवान व्यक्ति। जैसे भगवान बुद्ध को पूछा कि अंतो जटा बाह्य जटा जटा जटाती पज्जा ततो गौतम पूछामी कि हम विजटेती जटती। हमारे अंदर भी जट है, लोभ मोह द्वेष की, और बाहर भी है, तो इसका निर्मूलन हम कर सकते हैं क्या? भगवान बुद्ध को पूछ, पूछने के बाद भगवान बुद्ध कहते शिलेन संप पटिताय नरो पयाच भावय्य अतापो निपको भिक्खु सोयम विजेटी जटती। तो शील का यदि आचरण किया, प्रज्ञा का यदि विकास किया, तो अपन ये जरूर ये जो जट है यानी लोभ द्वेष मोह है उसका हम निर्मूलन कर सकते हैं। इसीलिए शील का इंपॉर्टेंस त्रिरत्न बौद्ध महासंघ में है। तो दूसरी गिफ्ट की ओर बढ़ेंगे। दूसरी गिफ्ट है स्वर्ण जाल, गोल्डन नेट कहते हैं। मानवीय अस्तित्व का सत्य स्वरूप है और उसको कहते हैं गोल्डन नेट। भगवान बुद्ध ने कहा जग कैसा है? दुखमय है, जग में दुख है, लेकिन दुख का निर्मूलन करना यही धम्म का उद्देश्य है। तो दुख निर्मूलन करना यही धम्म का उद्देश्य है, ऐसे भगवान बुद्ध कहते। ऐसी समाज में ऐसी समझौत है कि अपने पास पर्याप्त यदि है, सब कुछ पर्याप्त है, तो अपन दुखी नहीं होते। लेकिन भगवान बुद्ध कहते हैं यह सत्य नहीं है। हमारे आसपास समृद्धि है, संपन्नता है, तो भी हम दुखी रहते हैं। दुख ये लोभ का विपाक है। क्यों दुख है? सब संपन्नता है अपने पास, लेकिन दुख है क्योंकि क्या लोभ है अपने चित्त में, द्वेष है, मोह है, और इसलिए दुख है। भगवान बुद्ध आनंद से कहते हैं लोभ के इच्छा से तृष्णा निर्माण होती है, ऐसा आनंद को भगवान बुद्ध कहते हैं। और तृष्णा यदि चित्त में है तो मारामारी करते हैं, झगड़े करते हैं, व्यभिचार करते हैं, चोरी करते हैं, झूठ बोलते हैं। तो इसलिए ये लोभ द्वेष मोह ये अधोगति का कारण है व्यक्ति का।
इसीलिए भगवान बुद्ध ने लोभ, द्वेष और मोह के ऊपर कंट्रोल करो, यानी अपने नियंत्रण में रखो, ऐसा भगवान बुद्ध ने कहा है। इंसान का अनुचित व्यवहार होने के वजह से दुख है समाज में, तो अच्छा व्यवहार, इंसान इंसान का अच्छा व्यवहार होना चाहिए, तो ये दुख समाज में नहीं रहेगा। इसलिए तो बाबा साहब ने साम्यवाद अपने को नहीं दिया है। तो बाबा साहब ने क्या दिया है? भगवान बुद्ध का धम्म का मार्ग, जो धम्म क्रांति का मार्ग अपने को दिया है, जिसके वजह से समाज में अपन धम्म क्रांति कर सकते हैं। इसीलिए ये मार्ग भगवान बुद्ध ने, बाबा साहब जी ने अपने को दिया है। <clears throat> ये जो गोल्डन नेट है, ये मानव के अस्तित्व का सत्य स्वरूप है। इसीलिए भंते उर्गेन संघरक्षित जी ने इसको गोल्डन नेट, सुवर्ण जाल, ये उपमा दी है। जो तीसरा, तीसरी जो गिफ्ट है उसकी तरफ अपन बढ़ेंगे। तीसरी गिफ्ट है गोल नृत्य मेंढपाल की। तो संघ में, संघ को मेंढपाल की यानी नृत्य की उपमा दी है भंते उर्गेन संघरक्षित जी ने, क्योंकि सामूहिक जीवन जीने जीते वक्त अधिकार और कर्तव्य, अपना अधिकार और कर्तव्य क्या है और दूसरों के अधिकार और कर्तव्य अपने को ख्याल में लेना पड़ता है, क्योंकि संघ जीवन कैसा है, सामुदायिक जीवन है, तो उसमें सामुदायिक आचरण अपने को करना पड़ेगा। अपना खुद का मूलभूत अधिकार कौन सा है, कौन सा है और औरों का मूलभूत अधिकार कौन सा है, इसकी तरफ अपने को ख्याल देना पड़ता है और उसका सुयोग्य तालमेल रखना पड़ता है संघ में। भगवान बुद्ध ने धम्म के सहाय से ये लोग की सदाचरण का राज्य स्थापन करना, यह भगवान बुद्ध का उद्देश्य था। इस जगत में क्या करना है, सदाचरण का राज्य स्थापन करना, यह भगवान बुद्ध का उद्देश्य था उनके मन में। और ये आदर्श कैसा चाहिए, व्यवहार्य चाहिए, व्यवहार्य होना चाहिए, यानी लोगों को वो प्रत्यक्ष मॉडल, उसका नमूना लोगों के सामने रखना है। इसलिए भगवान बुद्ध ने भिक्षु, भिक्षु संघ की निर्मित की। और जो भिक्षु संघ जो आचरण करेंगे वो एक मॉडल बल के समाज उनको क्या करेंगे, उनका आदर्श लेंगे समाज के लोग। और इसलिए ये मॉडल भगवान बुद्ध ने समाज के सामने रखा है। संघ यानी धम्म का आचरण करने वाले समाज का एक नमूना है। और त्रिरत्न बौद्ध महासंघ क्या है, यानी एक आचरण करने का एक आदर्श नमूना है, उसको त्रिरत्न बौद्ध महासंघ कहते हैं। और इसलिए धम्म का आचरण भिक्षु को भी कंपलसरी है और उसके साथ साथ ये त्रिरत्न बौद्ध महासंघ में जो भी है, धम्मचारी है, धम्मचारिणी है, धम्म मित्र है, धम्म सहायक है, धम्म उपासक है, उपासिका, सभी के लिए धम्म का आचरण कंपलसरी है। किसी को भी इसमें छूट नहीं है। धम्म का आचरण सबके लिए समान है, तो इसलिए अपन धम्म का आचरण करना चाहिए। और इस नव समाज, इस त्रिरत्न बौद्ध महासंघ का एक नव समाज का एक आदर्श नमूना है। तो इस नव समाज में क्या चाहिए? एकता चाहिए, मैत्री चाहिए, समता चाहिए, स्वातंत्र्य चाहिए, बंधुत्व चाहिए, उसका वो एक मॉडल बनना चाहिए। तो इस संघ में रहते वक्त या तो समाज में भी अपन रहते वक्त क्या करना, मैं और मेरा ये बात छोड़ देना पड़ेगी, क्योंकि मैं और मेरा ये बात यदि अपन चलाते तो वहां पे एकता नहीं रहती है, समता नहीं रहती है, झगड़े होते हैं। और इसीलिए संघ में यदि रहना है, त्रिरत्न बौद्ध महासंघ में या समाज में भी रहना है, तो मैं और मेरा ये बातें छोड़ देना पड़ती है। और जैसा कि समूह नृत्य है मेंढपाल लोगों का, वो समूह नृत्य करते वक्त बहुत ही उनमें तालमेल रहता है। वैसा ही समाज में रहते वक्त सामंजस्य रहना चाहिए, सदाचार रहना चाहिए और मैत्री से बर्ताव करना चाहिए यदि समाज में रहे है तो। और नृत्य करते वक्त कोई आगे पीछे यदि होता है या नृत्य करते वक्त किसी की गति ज्यादा या कम है तो नृत्य बेरंग हो जाता है। वैसा ही समाज में रहते वक्त कोई गटबाजी करता है तो समाज में यानी सामंजस्य रहता नहीं है, फिर समाज तालमेल रहता है, समाज में एक रूपता नहीं रहती है, समता नहीं रहती है। तो इसीलिए समाज में एकता, सामंजस्य, मैत्री रहने के लिए बहुत ही अच्छी तरह से व्यवहार समाज के व्यक्ति ने करना चाहिए। इसीलिए तो भंते उर्गेन संघरक्षित जी ने दशशील की शिक्षा देकर संघ जीवन का पाया है। ये त्रिरत्न बौद्ध महासंघ का फाउंडेशन क्या है? दशशील है। और ऐसा संघ जीवन जीने के लिए, अच्छी तरह से संघ में विकास करने के लिए ये दशशील दिए हैं, जिसके वजह से अपन कम से कम श्रोतापन अवस्था यही जिंदगी में प्राप्त कर सकते। और यही भंते उर्गेन संघरक्षित जी की तमन्ना है कि यही जीवन में त्रिरत्न बौद्ध महासंघ में कम से कम यानी श्रोतापन अवस्था प्राप्त करना चाहिए। और चौथी जो गिफ्ट भंते उर्गेन संघरक्षित जी ने लाई है वो है to create paradise in sand, यानी वालुकामय प्रदेश में नंदनवन की निर्मित करना।
So it is very impossible to create paradise in sand. वालुकमय प्रदेश में यानी नंदनवन प्राप्त करना, जन्नत वहां पे निर्मित करना, यह कार्य महाकठिन है। लेकिन भंते उर्गेन संघरक्षित जी कहते हैं दिस इज नॉट इम्पॉसिबल, ये बात अशक्य नहीं है। There is need of effort, प्रयास करने की जरूरत है। यदि अपन लगन से प्रयास किए तो अपन नंदनवन निर्माण कर सकते हैं। यानी हर व्यक्ति के प्रयास के ऊपर डिपेंड है। हर व्यक्ति बुद्धत्व प्राप्त कर सकता है यदि प्रयास, यदि लगन से। क्या कहते हैं, इरादे यदि नेक हो तो सपने भी सच होते हैं। तो अपना इरादा नेक चाहिए, अच्छी तरह से प्रयास करना चाहिए, तो अपन बुद्धत्व की ओर बढ़ सकते हैं। क्या कहते हैं, nothing is impossible in this world, इस जगत में कोई भी बात अशक्य नहीं है। There is need of effort, सिर्फ प्रयास करने की जरूरत है। ये सब दुनिया क्या है, दुराचार से भरी है, लेकिन इस दुराचार की दुनिया में सदाचार निर्माण करना है आप। यही टीबीएम त्रिरत्न बौद्ध महासंघ का लक्ष्य है, उद्देश्य है, यानी सदाचार निर्माण करना। ये जो अपने महान जो गुरु हो चुके हैं, भगवान बुद्ध, डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर, भंते उर्गेन संघरक्षित जी के, इनके जो सपने थे ये अपन ख्याल में लेना चाहिए। डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी का सपना था कि इस भू-, भूमि पर क्या करना है, धम्म राज्य निर्माण करना है, ये उनका सपना था। भगवान बुद्ध का सपना था इस भूमि पर सदाचार के, सदाचार से क्या करना चाहिए, एक आदर्श समाज निर्माण करना है। सदाचरण से क्या करना है, एक आदर्श समाज की निर्मित करना है। ये भगवान बुद्ध का सपना था। और भग-, भंते उर्गेन संघरक्षित जी का सपना है ये blue print of new world, नए जगत का आराखड़ा। तो नए जगत का आराखड़ा कौन सा है, त्रिरत्न बौद्ध महासंघ। कि सदाचरण से क्या करना है, कम से कम यही जिंदगी में क्या करना है, श्रोतापन्न अवस्था प्राप्त करना है, ये उद्देश्य दिया है। और उस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए अपने को रात और दिन प्रयास करना है। तो ये ब-, ये जो महान व्यक्ति है, कैसे सपना देखते हैं, वो अपने आंख खुली रखकर वो सपने देखते हैं। और सामान्य व्यक्ति कैसे सपने देखते हैं, अपनी आंख बंद करके सपना देखते हैं। और सामान्य व्यक्ति का सपना कैसा रहता है, जैसे उनकी आंख खुल गई उनका सपना भी स्थगित हो जाता है, भंग हो जाता है। अभी भगवान बुद्ध के बारे में आप सोचिए, ढाई हजार साल हो गए तो भी उनका सपना सदाचार के ऊपर आदर्श समाज की निर्मित का सपना, ये सपना अभी भी जारी है।
क्यों? इसका मतलब यह है, ये जो महान व्यक्ति है अपना सपना यानी आँख खुली रखकर वो सपने देखते हैं और इसलिए उनके सपने सच होते हैं। तो भंते उर्गेन संघरक्षित जी कहते हैं, मैंने आपके लिए ये चार गिफ्ट लाई है। तो पहली जो गिफ्ट है, तो मैंने आपके लिए पहली जो गिफ्ट गिफ्ट लाई है कमल पुष्प की। तो क्या आप उस कमल पुष्प को जान सकते हैं क्या? उसकी आपको मालूमात है क्या? और दूसरी गिफ्ट मैंने आपके लिए लाया है गोल्डन नेट, स्वर्ण जाल। तो उसका इंपॉर्टेंस आप पहचान सकते हो क्या? और तीसरी गिफ्ट आपके लिए लाया है मैंने गोल नृत्य मेंढपाल की। तो इसके लिए आपके जो पैर है उस तालमेल है क्या आपके आ, समाज में मैत्री, समता, एकता निर्माण करने के लिए? इसलिए ये तीसरी गिफ्ट मैंने आपके लिए लाया है। और चौथी गिफ्ट आपके लिए लाया है टू क्रिएट हेवन या पैराडाइज इन सैंड, यानी वालुकमय स्थल में क्या करना है, स्वर्ग निर्मित करना है, नंदनवन निर्मित करना है। तो भंते उर्गेन संघरक्षित जी पूछते हैं, क्या ये चार गिफ्ट स्वीकार करने की आप में हिम्मत है क्या? क्या आप ये चैलेंज स्वीकार कर सकते हो क्या? ऐसा प्रश्न पूछते हैं। तो ये जो स्मृति दिन भंते उर्गेन संघरक्षित जी का मनाते वक्त ये चार गिफ्ट यदि अपन स्वीकार किए तो उनका स्मृति दिन बहुत ही अच्छी तरह से अपन स्वीकार किया, उसका मतलब यही हो सकता है। तो इसीलिए ये जो चार गिफ्ट है अपने जीवन में, अपने आचरण में ढालने का रात और दिन प्रयास करना चाहिए। तो मैं यहीं पे ठहरता हूँ। जय भीम, नमो बुद्धाय।